Welcome direction study point. दोस्तों इस वीडियो में हम bssc का जो practice set दोस्तों सॉल्व करने वाले हैं दोस्तों, जो मोस्ट इंपॉर्टेंट है। इसमें हम एक से लेकर पचास तक देखेंगे। सभी सभी प्रश्न दोस्तों मोस्ट इंपॉर्टेंट होंगे आगे एग्जाम के लिए। सभी प्रश्नों को ध्यान से देखिएगा, आप कितने सही करते हैं मैं ज़रूर बताइएगा। अगर आप चैनल में पहली बार आए हैं तो जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा, क्योंकि दोस्तों हमारे चैनल पर आपको जो है लगातार वीडियो दी जाती है। दोस्तों आइए शुरू करते हैं आज का वीडियो। तो आज का हमारा पहला प्रश्न है, मनुष्य के शरीर में पसलियों की पसलियाँ जो होती हैं कितने जोड़े होते हैं? तो मनुष्य के शरीर में पसलियों में कितने जोड़े होते हैं, इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? बारह, दस, चौदह या फिर ग्यारह। तो सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए दस। मनुष्य के शरीर में पसलियों के दस जोड़े पसलियों के बारह जोड़े होते हैं। ऑप्शन नंबर जो ए है इस प्रश्न का बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा। दूसरा प्रश्न है, प्रतिवर्ती क्रियाओं यानी कि रिफ्लेक्स एक्शन का नियंत्रण केंद्र कहाँ पर होता है? प्रतिवर्ती क्रियाओं का नियंत्रण केंद्र कहाँ पर होता है? प्रमस्तिष्क में, अनुमस्तिष्क में, कशेरुक रज्जु में या फिर तंत्रिका कोशिका में? तो देखिए इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी कशेरुक रज्जु में। दोस्तों जो सारे प्रश्न हैं वो आपके BSSC inter level mains exam के जो ऑफिशियल सिलेबस उस पर ही आधारित हैं, तो आपको ध्यान से देखना है और इसमें दोस्तों सारे जो आपको अच्छे अच्छे क्वेश्चन मिलने वाले हैं। अगला प्रश्न है, डब्ल्यूबीसी का बनना तथा आरबीसी का विनाश होता है कहाँ पर? यानी कहाँ पर डब्ल्यूबीसी बनता है और आरबीसी का विनाश होता है? लसिका ग्रंथि में, प्लीहा में, पैंक्रियाज में या फिर यकृत में? तो अगर आपने ऑप्शन नंबर बी प्लीहा चुना है तो आपका जवाब सही हो जाएगा। जो देखिए जो डब्ल्यूबीसी का बनना और आरबीसी का विनाश होना, यह कार्य जो होता है प्लीहा में संपन्न होता है। ऑप्शन नंबर बी करेक्ट हो जाएगा। अगला प्रश्न है, प्रकाश संश्लेषण हेतु सर्वाधिक क्रियाशील प्रकाश कौन से रंग की होती है? जो प्रकाश संश्लेषण की क्रिया होती है उसके लिए सर्वाधिक क्रियाशील प्रकाश कौन सा है? बैगनी प्रकाश, लाल प्रकाश, नीला प्रकाश या फिर हरा प्रकाश? तो देखिए प्रकाश संश्लेषण हेतु सर्वाधिक जो प्रकाश क्रियाशील प्रकाश है वह नीला प्रकाश होता है। ऑप्शन नंबर सी इस प्रश्न का सही जवाब हो जाएगा। प्रकाश संश्लेषण हेतु नीला प्रकाश सर्वाधिक क्रियाशील प्रकाश होता है। अगला प्रश्न है, विटामिन सी का रासायनिक नाम क्या है? तो देखिए विटामिन सी का रासायनिक नाम आप सभी को पता होगा। विटामिन सी का रासायनिक नाम होता है ascorbic acid. Option number A vitamin C का रासायनिक नाम एस्कॉर्बिक एसिड और विटामिन बी वन का जो रासायनिक नाम होता है वो होता है थायमीन। तो इन दोनों के रासायनिक नाम, इसके अलावा आपको सभी विटामिन के जो है रासायनिक नाम याद करने होंगे। दोस्तों हमने इस पर एक वीडियो बनाया था, तो आप जाकर Playlist में वो वीडियो देख सकते हैं। अगला प्रश्न है, हमारे शरीर में अम्लीयता तथा क्षारकता के बीच जो तत्व संतुलन बनाए रखता है वह क्या है? तो हमारे शरीर में अम्लीयता तथा क्षारकता के बीच में जो तत्व संतुलन बनाए रखता है वह होता है फास्फोरस। ऑप्शन नंबर ए जो हो जाएगा इस प्रश्न का करेक्ट आंसर हो जाएगा फास्फोरस।
अगला प्रश्न है, अग्न्याशय की पाचक रस के उत्पादन के लिए उत्तेजित करने वाला हार्मोन निम्नलिखित में से कौन सा है? तो सही आंसर क्या हो जाएगा? अग्न्याशय की पाचक रस के उत्पादन के लिए उत्तेजित करने वाला जो हार्मोन होता है उसे हम सिक्रेटिन कहते हैं। ऑप्शन नंबर सी सिक्रेटिन इस प्रश्न का सही जवाब हो जाएगा सातवें प्रश्न का। अगला प्रश्न है, मानव मस्तिष्क के निम्नलिखित भागों में से कौन सा एक निगरण और उल्टी का नियमन केंद्र है? पहला ऑप्शन है अनुमस्तिष्क, प्रमस्तिष्क, मेडुला ऑब्लांगेटा या फिर पोन्स। देखिए इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर सी मेगुला मेडुला ऑब्लांगेटा। देखिए मानव मस्तिष्क में जो निगरण और उल्टी का नियमन केंद्र है वह मेडुला ऑब्लांगेटा से होता है। ऑप्शन नंबर सी अगर आपने चुना है तो आपका जवाब बिल्कुल सही हो जाएगा। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा रोग प्रोटोजोआ द्वारा होता है? निम्नलिखित में से कौन सा रोग प्रोटोजोआ द्वारा होता है? मलेरिया, कालरा या फिर जॉन्डिस? तो देखिए इस प्रश्न का सही आंसर हो जाएगा option number A malaria. Malaria malaria जो रोग होता है यह प्रोटोजोआ के द्वारा होता है। तो ऑप्शन नंबर ए अगर आपने चुना है तो आपका जवाब सही हो जाएगा। दसवां प्रश्न है, निम्न में से कौन सा कौन सा बायोडीजल का पौधा है? निम्नलिखित में से कौन सा जो पौधा है वह बायोडीजल का पौधा है? गूगल, रोसा घास, रतनजोत या फिर जावा घास? तो सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी रतनजोत जो होता है यह डीजल पौधे का नाम होता है, बायोडीजल पौधे का नाम रतनजोत। करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। अगला प्रश्न है, एक माइक्रोन किसके बराबर होता है? दोस्तों जो एक माइक्रोन होता है वो किसके बराबर होता है? सही आंसर क्या हो जाएगा? Option number C one upon one thousand millimetre, यानी इसको वो टेन के पावर माइनस थ्री भी लिखते हैं। जो हमारा एक माइक्रोन होता है वह टेन के पावर माइनस थ्री मिलीमीटर होता है। तो ये आपको याद रखना है, ten power minus three millimetre. Option number C इस प्रश्न का सही जवाब हो जाएगा। अगला प्रश्न है, पारिस्थितिकी दबाव यानी कि एटमॉस्फेरिक प्रेशर की इकाई क्या है? तो देखिए जो एटमॉस्फेरिक प्रेशर होता है इसकी इकाई होती है bar. Option number A correct हो जाएगा, बार। अगला प्रश्न है, पायरोमीटर किसके मापन में प्रयोग किया जाता है? जो पायरोमीटर है वह किसके मापन में प्रयोग किया जाता है? तो देखिए जो पायरोमीटर है यह उच्च ताप का जो है मापन करने के लिए प्रयुक्त होता है। उच्च ताप का मापन करने के लिए पायरोमीटर का प्रयोग किया जाता है। आर्द्रता का मापन करने, करने के लिए किसका प्रयोग किया जाता है? देखिए जो आर्द्रता है और घनत्व है इन दोनों के लिए भी एक, तो देखिए घनत्व के लिए हाइड्रोमीटर का प्रयोग होता है, घनत्व के लिए हाइड्रोमीटर और आर्द्रता के लिए हाइग्रोमीटर का प्रयोग होता है। और उच्च ताप जो है वह पायरोमीटर के द्वारा नापा जाता है। तो ऑप्शन नंबर जो हमारा इस प्रश्न का सी हो जाएगा, बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा।
अगला प्रश्न है, बल गुणनफल है किसका? तो देखिए आपको एक फार्मूला ज़रूर याद होगा, एफ इक्वल एम ए, यानी कि एफ बराबर एम गुणे ए, यानी कि जो बल होता है यह मास यानी कि द्रव्यमान और ए यानी कि त्वरण का गुणनफल के बराबर होता है। तो जो हमारा बल होता है वह द्रव्यमान और त्वरण के गुणनफल के बराबर होता है। तो इस प्रश्न का ऑप्शन नंबर बी सही हो जाएगा, द्रव्यमान और त्वरण त्वरण का गुणनफल होता है। एफ बराबर एम ए जो हमारा सूत्र होता है वह यहाँ पर दोस्तों लागू होता है। अगला प्रश्न है, लोलक घड़ियाँ गर्मियों में सुस्त हो जाती हैं क्यों? लोलक घड़ियाँ जो होती है गर्मियों में सुस्त हो जाती हैं क्यों? गर्मियों में दिन लंबे होते हैं, कुंडली में घर्षण होता है, लोलक की लंबाई बढ़ जाती है या फिर लोलक के भार में परिवर्तन हो जाता है। तो इस प्रश्न का सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, लोलक की लंबाई बढ़ जाती है, जिस कारण जो होता है लोलक घड़ियाँ गर्मियों में सुस्त हो जाती हैं, इनकी गति धीमी हो जाती है। ऑप्शन नंबर सी करेक्ट हो जाएगा। अगला प्रश्न है, वस्तु की मात्रा बदलने पर क्या अपरिवर्तित रहता है? अगर हम वस्तु की मात्रा बदलें तो क्या अपर, क्या अपरिवर्तित रहेगा? आयतन, भार, द्रव्यमान या फिर घनत्व। तो देखिए वस्तु की मात्रा बदलने पर जो होता है घनत्व अपरिवर्तित, यानी घनत्व पर कोई भी प्रभाव नहीं पड़ता है। ऑप्शन नंबर डी घनत्व इस प्रश्न का सही उत्तर हो जाएगा। अगला प्रश्न है, प्रकाश की गति किसके बीच से जाते हुए न्यूनतम होगी? प्रकाश की गति किसके बीच से न्यूनतम होगी? कांच, निर्वात, जल या फिर वायु। तो सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए कांच। प्रकाश की जो गति न्यूनतम होती है वह कांच में होती है। ऑप्शन नंबर जो हमारा ए है बिल्कुल सही हो जाएगा। अठारहवां प्रश्न है, ऑक्टेन संख्या गुणवत्ता का माप है, यानी कि जो ऑक्टेन संख्या है यह किसकी गुणवत्ता का माप है? अठारहवां प्रश्न है, ऑक्टेन संख्या किसकी गुणवत्ता का माप है? खाद्य तेलों की, पेट्रोल की, केरोसिन तेल की या फिर सुगंधित तेलों की। तो देखिए जो ऑक्टेन संख्या है यह पेट्रोल की गुणवत्ता का मापन करता है, यानी कि पेट्रोल की गुणवत्ता का मापन ऑक्टेन संख्या द्वारा किया जाता है। ऑप्शन नंबर बी सही हो जाएगा। उन्नीसवां प्रश्न है, गैसोहल क्या है, यानी कि यह किसका मिश्रण होता है? जो गैसोहल होता है यह किसका मिश्रण होता है? सही आंसर हो जाएगा option number A ethyl alcohol और पेट्रोल। एथिल एल्कोहल और पेट्रोल का मिश्रण होता है गैसोहल। ऑप्शन नंबर अगर आपने ए चुना है तो आपका जवाब सही हो जाएगा। अगला प्रश्न है, यूरिया में नाइट्रोजन किस रूप में पाया जाता है? यूरिया में नाइट्रोजन किस रूप में पाया जाता है? सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए एमाइड। देखिए जो यूरिया होता है उसमें नाइट्रोजन एमाइड के रूप में पाया जाता है। आपने अगर ए चुना है तो आपका जवाब सही हो जाएगा। अगला प्रश्न है, एल्युमिनियम फास्फाइड का प्रयोग किया जाता है किसके रूप में? एल्युमिनियम फास्फाइड का प्रयोग किसके रूप में किया जाता है? कीटनाशक के रूप में, फफूंदीनाशक के रूप में, चूहानाशक के रूप में या फिर घूमक के रूप में, धूमक के रूप में। देखिए सही आंसर क्या हो जाएगा? जो एल्युमिनियम फास्फाइड होता है यह कीटनाशक के रूप में प्रयुक्त होता है। ऑप्शन नंबर ए करेक्ट हो जाएगा, एल्युमिनियम फास्फाइड कीटनाशक के रूप में प्रयुक्त होता है।
अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा एक शांतिकारक औषधि के रूप में प्रयुक्त होता है? निम्नलिखित यौगिकों में से कौन सा एक शांतिकारक औषधि के रूप में प्रयुक्त होता है? सही आंसर हो जाएगा option number A, potassium bromide. तो जो शांतिकारक औषधि होता है वो होता है potassium bromide. Option number A इस प्रश्न का बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा। अगला प्रश्न है, पृथ्वी की आयु का मापन निम्न में से किस विधि द्वारा किया जाता है? तो पृथ्वी की आयु का मापन निम्नलिखित में से किस विधि द्वारा किया जाता है? सही आंसर क्या हो जाएगा? देखिए, जो पृथ्वी पृथ्वी की आयु का मापन है वह यूरेनियम विधि द्वारा किया जाता है। ऑप्शन नंबर डी यूरेनियम विधि इस प्रश्न का बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। अगला प्रश्न है चौबीसवां प्रश्न, एक शुष्क सेल में निम्नलिखित में से किनका इलेक्ट्रोलाइट्स की तरह इस्तेमाल होता है? शुष्क सेल में इलेक्ट्रोलाइट्स के रूप में किसका इस्तेमाल होता है? सही आंसर हो जाएगा option number A ammonium chloride एवं जिंक क्लोराइड का। देखिए जो शुष्क सेल होते हैं उसमें अमोनियम क्लोराइड एवं जिंक क्लोराइड जो होते हैं इनका इलेक्ट्रोलाइट्स की तरह इस्तेमाल होता है। ऑप्शन नंबर ए इस प्रश्न का बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। अगला प्रश्न है, निम्न में से कौन सा प्रशासन पर विधायी नियंत्रण के अंतर्गत नहीं आता है? निम्नलिखित में से कौन सा प्रशासन पर विधायी नियंत्रण के अंतर्गत नहीं आता है? शून्यकाल, स्थगन प्रस्ताव, बजट सत्र या फिर किसी विधेयक निरूपण। सही उत्तर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर ए शून्यकाल। इस प्रश्न का सही आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर ए शून्यकाल किसी भी विधायी नियंत्रण के अंतर्गत नहीं आता है। अगला प्रश्न है, हाउस ऑफ द पीपल को लोकसभा का नाम किस वर्ष दिया गया था? तो देखिए जो वर्तमान हमारा लोकसभा है इसका पूरा पहले नाम था क्या? House of the people. इसका नाम लोकसभा कब किया गया ये आपको बताना है। तो देखिए सही आंसर हो जाएगा उन्नीस सौ चौवन में जो था हाउस ऑफ पीपल का नाम बदलकर लोकसभा कर दिया गया। ऑप्शन नंबर जो ए है इस प्रश्न का बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। अगला प्रश्न है, भारत में अवशिष्ट शक्तियाँ किसमें निहित हैं? तो देखिए जो भारत में अवशिष्ट शक्तियाँ होती हैं वह केंद्रीय सरकार में निहित होती हैं, यानी कि ऐसी शक्तियाँ जो होती हैं वह केंद्रीय सरकार के अधीन आती हैं और इस पर बनाने का जो कानून बनाने का अधिकार केंद्र सरकार का होता है। अगला प्रश्न है, भारत के प्रथम उप प्रधानमंत्री कौन थे? तो देखिए सही उत्तर क्या हो जाएगा? भारत के पहले उप प्रधानमंत्री थे सरदार वल्लभ भाई पटेल। सरदार वल्लभ भाई पटेल भारत के पहले उप प्रधानमंत्री और भारत के पहले गृह मंत्री भी थे। जवाहरलाल नेहरू भारत के पहले प्रधानमंत्री, मौलाना अबुल कलाम जो आज़ाद जो थे वह भारत के प्रथम शिक्षा मंत्री थे। तो इन तीनों लोगों का नाम इंपॉर्टेंट है। अगला प्रश्न है, निम्न में से कौन सी रिट ऐसी है जो केवल किसी सरकारी पदाधिकारी के विरुद्ध लागू की जा सकती है? देखिए जो पांच रिट होते हैं, पांच रिट कौन कौन से होते हैं? परमादेश, बंदी प्रत्यक्षीकरण, उत्प्रेषण, प्रतिषेध और अधिकार परीक्षा। और यही पांच जो रिट होते हैं ये सुप्रीम कोर्ट अनुच्छेद बत्तीस के तहत लागू करता है, जारी करता है, और जो हाई कोर्ट होते हैं वो अनुच्छेद दो सौ छब्बीस के तहत जारी करते हैं।
डॉक्टर भीमराव अंबेडकर ने अनुच्छेद बत्तीस को जो है संविधान की आत्मा कहा है और बताना कि इसमें से कौन सी ऐसी रिट है जो केवल सरकारी पदाधिकारी के विरुद्ध ही जारी किया जा सकता है। देखिए सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी परमादेश। परमादेश के माध्यम से किसी सरकारी अधिकारी को आदेश दिया जाता है कि वह अपना कार्य सही से कर रहा है या नहीं। ऑप्शन नंबर जो ई बी इस प्रश्न का सही जवाब हो जाएगा। अगला प्रश्न है, भारतीय संविधान के किस संशोधन के तहत उच्च न्यायालय के न्यायाधीशों की सेवानिवृत्ति की आयु साठ से बढ़ाकर बासठ वर्ष की गई थी? तो किस संशोधन के तहत उच्च न्यायालय के न्यायाधीशों की सेवानिवृत्ति साठ से बढ़ाकर बासठ कर दी गई थी? सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, पंद्रहवां अधिवेशन। पंद्रहवें अधिवेशन द्वारा राज्यों के उच्च न्यायालय के जो मुख्य न्यायाधीश होते हैं उनकी आयु साठ से बढ़ाकर बासठ वर्ष कर दी गई थी। अगला प्रश्न है, संसद में अपनी राय देने के लिए किस अधिकारी को आमंत्रित किया जा सकता है? संसद में अपनी राय देने के लिए किस अधिकारी को आमंत्रित किया जा सकता है? तो सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, भारत का नियंत्रक और महालेखा परीक्षक। सी ए जी यानी कि कंट्रोलर और ऑडिटर जनरल जो भारत के होते हैं, इनको संसद में अपनी राय देने के लिए आमंत्रित किया जा सकता है। इस प्रश्न का ऑप्शन नंबर जो डी है करेक्ट हो जाएगा। सी ए जी की बात करें तो आर्टिकल 148 में जो है सी ए जी के बारे में वर्णन किया गया है। इसके अलावा अगर हम महान्यायवादी की बात करें तो इन्हें अनुच्छेद छिहत्तर के अंतर्गत रखा गया है। और मुख्य चुनाव आयुक्त यानी कि जो हमारा इलेक्शन कमीशन की बात करें तो इलेक्शन कमीशन अनुच्छेद 324 के अंतर्गत आता है, तो ये भी आपको याद रखना है। अगला प्रश्न है, संघ लोक सेवा आयोग यानी कि यूनियन पब्लिक सर्विस कमीशन के किसी सदस्य को हटाया जा सकता है किसके द्वारा? तो देखिए यूपीएससी यानी कि यूनियन पब्लिक सर्विस कमीशन जो है यह एक वैधानिक संस्था है जो कि अनुच्छेद 315 से लेकर 323 तक रखा गया है। यदि कोई भी संवैधानिक संस्था है तो उस पर नियुक्ति का और उसको हटाने का जो अधिकार होता है वह राष्ट्रपति को ही होता है। तो लोक सेवा आयोग के किसी भी सदस्य को हटाने का जो अधिकार होता है वह राष्ट्रपति के पास ही होता है, क्योंकि यह एक संवैधानिक संस्था है। ऑप्शन नंबर जो ए है इस प्रश्न का सही हो जाएगा। और 315 से लेकर 323 तक जो है यूपीएससी का वर्णन संविधान में किया गया है। अगला प्रश्न है, नाबार्ड का संबंध किसके विकास के साथ है? तो नाबार्ड का संबंध किसके विकास के साथ है? सही उत्तर क्या हो जाएगा? सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, कृषि क्षेत्र और ग्रामीण इलाके। देखिए जो नाबार्ड का फुल फॉर्म होता है वो इंपॉर्टेंट है और इसके नाम से ही आपका जो है इसका अर्थ निकल जाएगा। तो नाबार्ड का फुल फॉर्म क्या होता है? National bank for agricultural and rural development. National bank for agricultural and rural development यह कृषि और ग्रामीण इलाकों के विकास के लिए जो है कार्य करता है। ऑप्शन नंबर ए इस प्रश्न का बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा।
अगला प्रश्न है, किस दर पर भारतीय रिजर्व बैंक वाणिज्यिक बैंकों से धन उधार लेता है? तो किस दर पर भारतीय रिजर्व बैंक वाणिज्यिक बैंकों से उधार लेता है? सही उत्तर हो जाएगा reverse repo rate, option number C correct हो जाएगा। अब देखिए, अगर हम रिजर्व बैंक की बात करें, देखिए रिजर्व बैंक की स्थापना कब हुई थी? एक अप्रैल 1935 को रिजर्व बैंक की स्थापना हुई थी, इसीलिए प्रत्येक वर्ष एक अप्रैल को आरबीआई डे के रूप में मनाया जाता है। इसका मुख्यालय है मुंबई में और आरबीआई के वर्तमान जो गवर्नर है वो है शक्तिकांत दास। तो आरबीआई से इतनी बात याद रखनी है। अगला प्रश्न है, हाल के वर्षों में भारत में केंद्रीय सरकार के व्यय की सबसे बड़ी एकल मद कौन सी थी? तो देखिए, हाल के वर्षों में भारत में केंद्रीय सरकार के व्यय की जो सबसे बड़ी एकल मद थी, सही आंसर हो जाएगा ब्याज का भुगतान। ऑप्शन नंबर जो सी इस प्रश्न का है करेक्ट हो जाएगा। अगला प्रश्न है, व्यापार नीति में क्या शामिल है? निम्नलिखित में से व्यापार नीति में क्या शामिल है? सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, आयात निर्यात नीति जो है यह व्यापार नीति में शामिल है, आयात निर्यात नीति, ऑप्शन नंबर ए। अगला प्रश्न है, मुक्त व्यापार का क्या अभिप्राय है? मुक्त व्यापार का क्या अभिप्राय है? सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, मान और सेवाओं का अनियंत्रित आदान प्रदान जो है मुख्य मुक्त व्यापार का अभिप्राय है। ऑप्शन नंबर सी इस प्रश्न का सही जवाब हो जाएगा। अगला प्रश्न है अड़तीसवां प्रश्न, निम्न में से किस वैज्ञानिक ने यह सिद्ध किया था कि सूर्य के चारों ओर प्रत्येक नक्षत्र का मार्ग दीर्घवृत्ताकार होता है? तो देखिए सही जवाब हो जाएगा option number C Kepler. Kepler ने अपने गति विषयक सिद्धांत में बताया था कि जो सूर्य के चारों ओर प्रत्येक नक्षत्र है इनका मार्ग दीर्घवृत्ताकार होता है। ऑप्शन नंबर डी इस प्रश्न का सही जवाब हो जाएगा। उनतालीसवां प्रश्न है, वायुमंडल में जिस ओजोन क्षेत्र का पता लगाया गया है वह कहाँ पर स्थित है? तो वायुमंडल में जिस ओजोन क्षेत्र का पता लगाया गया है वह अंटार्कटिका के ऊपर है। ऑप्शन नंबर बी अगर आपने चुना है अंटार्कटिका के ऊपर तो आपका जवाब जो है बिल्कुल सही है। अगला प्रश्न है, दुनिया की छत यानी कि रूफ ऑफ द वर्ल्ड निम्नलिखित में से किसे किसको कहा जाता है? तो देखिए जो पामीर का पठार है यह विश्व का सबसे बड़ा पठार है और पामीर के पठार को जो ही है विश्व का छत कहा जाता है। ऑप्शन नंबर जो बी इस प्रश्न का है सही जवाब हो जाएगा। अगला प्रश्न है, उच्च अक्षांश के चीड़ के वन की राख जैसी धूसर मृदा किस नाम से जाने जाते हैं? तो उच्च अक्षांश के चीड़ के वन की राख जैसे जो धूसर मृदा होती है वह किस नाम से जानी जाती है? सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी पॉडसॉल्स के नाम से जाने जाते हैं। ऑप्शन नंबर सी जो है करेक्ट हो जाएगा। अगला प्रश्न है, मीठे पानी का सबसे बड़ा जलाशय क्या होता है? यानी कि मीठे पानी का सबसे बड़ा स्रोत क्या होता है? सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी ग्लेशियर जो होते हैं यह मीठे पानी के सबसे बड़े जलाशय होते हैं। ऑप्शन नंबर डी करेक्ट हो जाएगा।
अगला प्रश्न है, लानो कहाँ के घास स्थल है? जो लानो है यह कहाँ के घास मैदान है? सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर एक, गोयाना उच्च भूमि। गोयाना उच्च भूमि के घास मैदान को लानो कहा जाता है। ऑप्शन नंबर ए करेक्ट हो जाएगा। अगला प्रश्न है, निम्न में से कौन सा देश संसार में यूरेनियम का सबसे बड़ा उत्पादक है? यानी कि विश्व में यूरेनियम का सबसे बड़ा उत्पादक देश कौन सा है? सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर एक, कनाडा। कनाडा में विश्व का सर्वाधिक जो है यूरेनियम प्राप्त होता है। अगला प्रश्न है, विशालतम महासागर यानी कि सबसे बड़ा महासागर कौन सा है? तो देखिए सबसे जो बड़ा हमारा महासागर है वो है प्रशांत महासागर यानी कि पैसिफिक ओशियन। ऑप्शन नंबर जो डी है इस प्रश्न का सही उत्तर हो जाएगा। अगला प्रश्न है, संथाल विद्रोह का नेतृत्व किसने किया था? तो जो संथाल विद्रोह इसका नेतृत्व सिद्धू कान्हू और भैरव चांद इन दोनों ने किया था। तो सही जवाब क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर सी, ए और बी दोनों। ऑप्शन नंबर जो सी है सही जवाब हो जाएगा। अगला प्रश्न है, दक्षिण अफ्रीका में रहने की अवधि में महात्मा गांधी ने निम्न में से किस पत्रिका का प्रकाशन किया था? तो देखिए दक्षिण अफ्रीका में रहने के अवधि में महात्मा गांधी ने इंडियन ओपिनियन नामक पत्रिका का जो है प्रकाशन किया था, इंडियन ओपिनियन। ऑप्शन नंबर जो ए है इस प्रश्न का, ऑप्शन नंबर जो डी है इस प्रश्न का बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा। अगला प्रश्न है, एम के गांधी यानी कि मोहनदास करमचंद गांधी के निम्नलिखित भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के अधिवेशनों में से किस एक में सर्वप्रथम भाग लिया? यानी कि महात्मा गांधी ने सबसे पहले कांग्रेस के किस अधिवेशन में भाग लिया था? तो देखिए जैसा आप सभी को पता है 1915 में महात्मा गांधी भारत लौटे थे और 1916 के लखनऊ अधिवेशन में उन्होंने सबसे पहले भाग लिया था। देखिए 26 दिसंबर 1916 को, 26 दिसंबर 1916 को लखनऊ अधिवेशन हुआ था, जिसमें जो महात्मा गांधी है सबसे पहले कांग्रेस में इन्होंने लखनऊ अधिवेशन में ही भाग लिया था। तो ऑप्शन नंबर ए करेक्ट हो जाएगा। इस अधिवेशन की अध्यक्षता किसने की थी? अंबिका चरण मजूमदार। और इस अधिवेशन को लखनऊ समझौता के नाम से भी जाना जाता है क्योंकि इसमें मुस्लिम लीग ने भी भाग लिया था। इसमें कांग्रेस और मुस्लिम लीग ने एक साथ भाग लिया था। अगला प्रश्न है, नोआखाली काल में महात्मा गांधी के सचिव कौन थे? तो नोआखाली काल में महात्मा गांधी के जो सचिव थे उनका नाम था Pyarelal. Option number C correct हो जाएगा। और आज का हमारा अंतिम प्रश्न है, बारदोली सत्याग्रह जो कि 1928 में हुआ था, इसका नेतृत्व किसने किया था? तो बारदोली सत्याग्रह का जो नेतृत्व था वह सरदार वल्लभ भाई पटेल ने किया था। और इसी, इसी बारदोली सत्याग्रह के बाद ही बारदोली की महिलाओं ने वल्लभ भाई पटेल को सरदार की उपाधि से सम्मानित किया था और इसी सत्याग्रह के बाद ही इन्हें सरदार के नाम से जाना जाने लगा। ऑप्शन नंबर जो ए है इस प्रश्न का बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा। तो दोस्तों इस वीडियो में आपको 50 प्रश्न मिले जो कि आपके एग्जाम के लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट थे। दोस्तों वीडियो को आप 4 से 5 व्यक्ति तक जरूर शेयर करें जिससे अधिक से अधिक लोग जो है इस वीडियो का लाभ उठा सकें। दोस्तों अगर आप चैनल पर पहली बार आए हैं तो जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा क्योंकि हमारे चैनल पर आपको इंपॉर्टेंट वीडियो मिलती रहती है। आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दोस्तों और जो बिहार जीके के है सामान्य विज्ञान bssc का practice set, उसका दोस्तों जो Playlist है, Playlist का जो लिंक आपको है डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, तो वहाँ से आप जाके जो है और सारे वीडियो देख सकते हैं। दोस्तों वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।